नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। मैं हूं शिखा धोरिया। Uttar Pradesh में पहले चरण के मतदान से ठीक एक दिन पहले Samajwadi Party ने Aam Aadmi Party को जोरदार झटका दिया है। Aam Aadmi Party के उम्मीदवार yawar roshan मतदान के एक दिन पहले ही Samajwadi Party के खेमे में शामिल हो गए। उन्होंने एसपी उम्मीदवार Pankaj Malik को समर्थन दिया है। सपा कार्यालय पर दोनों उम्मीदवारों की तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं। Samajwadi Party के उम्मीदवार Pankaj Malik और आम आदमी के प्रत्याशी yawar roshan एक साथ हैं और अखिलेश यादव को मजबूत करने की बात कर रहे हैं। सूत्रों की माने तो Samajwadi Party yawar roshan को प्रदेश सचिव का पद दे सकती है। मतदान से एक दिन पहले ही चरथावल विधानसभा सीट पर बड़ा उलटफेर देखने को मिला है। muzaffarnagar के चरथावल विधानसभा से आम आदमी पार्टी ने युवा नेता yawar roshan को टिकट दिया था, लेकिन उन्होंने मतदान से एक दिन पहले ही Samajwadi Party का दामन थाम लिया। चुनावी नतीजे पर उसका क्या असर पड़ेगा इस बारे में तो कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन सियासी विश्लेषकों के मुताबिक फिलहाल ये पाला बदलना चर्चा का विषय जरूर बन गया है। आपको बता दें, yawar roshan Aam Aadmi Party से टिकट मिलने के एक दिन पहले तक आर एल डी के नेता थे। यूपी के सियासी जानकारों की माने तो मतदान से एक दिन पहले आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी का एसपी के उम्मीदवार को समर्थन देने से यूपी में आम आदमी पार्टी के सियासी समीकरण बिगड़ सकते हैं, क्योंकि चरथावल विधानसभा सीट से yawar roshan की जीत तय मानी जा रही थी। ऐसे में अचानक उन्होंने आम आदमी पार्टी से दूरी बना ली। इस पर शीर्ष नेतृत्व पर कई सवाल खड़े हो सकते हैं। आखिर क्या वजह रही कि एक कद्दावर उम्मीदवार ने चुनाव से ठीक पहले पार्टी को अलविदा कह दिया है। वहीं आपको बता दें कि आम आदमी पार्टी जिला अध्यक्ष अरविंद बालियान का कहना है कि yawar roshan को इस बात के लिए आम आदमी पार्टी से निष्कासित कर दिया गया है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहें वनइंडिया हिंदी के साथ।